रिवीजन के लिए हाई कोर्ट की पावर या फिर सेशन जज के पास में क्या क्या पावर होती है, तो यही सारी चीज बता रखी है आपकी crpc के chapter 30 के अंदर। तो सीख लेते हैं भैया crpc section 398 से लेके 401 तक। देखिए क्या कहता है, पावर टू ऑर्डर inquiry. भाई उनके पास में पावर है कि वो इंक्वायरी के लिए ऑर्डर दे सकते हैं। किसके पास में पावर है? जिसके पास में रिवीजन पिटीशन आती है उसके पास में पावर है। अब रिवीजन पिटीशन किसके पास में आती है? तो हाई कोर्ट के पास में आएगी या फिर सेशन कोर्ट के पास में आएगी। और अब इनके पास में पावर है, क्या पावर है कि ऑर्डर दे सकते हैं इंक्वायरी करने के लिए। अब ऑर्डर किसको देंगे? तो सीजीएम को ऑर्डर देंगे। क्या ऑर्डर देंगे कि भैया अगर आप लोगों ने किसी मामले को ऐसे 203 के तहत या फिर 204 के फोर्थ पॉइंट के तहत अगर आपने किसी कंप्लेन को ऐसे खारिज कर दिया था या फिर किसी अपराध के अभियुक्त को अगर आप लोगों ने ऐसे डिस्चार्ज कर दिया था, तब उस बात की इंक्वायरी के लिए सीजीएम को ऑर्डर दे सकते हैं कि या तो आप खुद उसकी इंक्वायरी कीजिए या फिर आप किसी अपने सब ऑर्डिनेट मजिस्ट्रेट को कह के उस मामले की इंक्वायरी करवाइए कि आपने उस कंप्लेन को खारिज क्यों किया या फिर आपने उस एक्यूज को डिस्चार्ज क्यों किया। तब ऐसे में ये ऑर्डर दे सकते हैं, इनके पास में पावर है। कहां से पावर आई? 398 के तहत में हाई कोर्ट के पास में पावर है और सेशन कोर्ट के पास में पावर है। किसको दे सकते हैं ऑर्डर? सीजीएम को ऑर्डर देंगे, या तो आप खुद इंक्वायरी कीजिए या फिर अपने सब मजिस्ट्रेट से ऐसी इंक्वायरी करवाइए। फिर ये सीजीएम क्या करेगा? या तो खुद इंक्वायरी करेगा उस मामले की या फिर अपने किसी सबऑर्डिनेट मजिस्ट्रेट से ऐसी इंक्वायरी करवाएगा। लेकिन अगर वहीं पे किसी एक्यूज को ऐसे डिस्चार्ज किया हो और उसके खिलाफ में ऐसी इंक्वायरी करनी हो तो वो इंक्वायरी तब तक नहीं करेंगे जब तक पहले उसको मौका ऐसा ना दिया ना दे दिया जाए। यानी कि पहले एक्यूज को मौका दिया जाएगा कि भैया बताइए हम तुम्हारे खिलाफ इंक्वायरी क्यों ना करें, फिर वो बताएगा, फिर उसके खिलाफ इंक्वायरी की जाएगी। यानी पहले मौका दिया जाएगा फिर इंक्वायरी की जाएगी। I think ये सेक्शन आपका क्लियर हो गया होगा। देखिए क्या कहता है 399, सेशन जजेस power of revision. भाई सेशन जज के पास में क्या क्या पावर होती है रिवीजन के दौरान में, अब ये बता दिया। देखिए अगर सेशन, तीन तरह की बात बताता है एक और ये सेक्शन। अगर सेशन जज खुद किसी मामले के ऐसे रिकॉर्ड मंगवाता है भाई रिवीजन के लिए, खुद किसी मामले खुद मंगवाता है रिकॉर्ड किसी मामले का ऐसे रिवीजन करने के लिए, तब ऐसे में 401 के जो फर्स्ट पॉइंट के अंदर यानी कि सब सेक्शन के अंदर जो पावर बताई गई है वो सब पावर कौन यूज कर सकता है? सेशन जज यूज कर सकता है। अब 401 के फर्स्ट पॉइंट में किसकी पावर बताई गई है? हाई कोर्ट की पावर बताई गई है। तो अगर सेशन जज खुद किसी मामले के ऐसे रिवीजन के लिए रिकॉर्ड मंगवाता है तो वो हाई कोर्ट वाली वो सारी पावर वो यूज कर सकता है जो 401 के अंदर फर्स्ट पॉइंट के अंदर बताई गई है। दूसरी बात ये कहता है कि अगर कोई कार्रवाई स्टार्ट हो जाती है सब सेक्शन 1 के अकॉर्डिंग, किसका सब सेक्शन? इसका 399 का, यानी कि सेशन जज ने क्या किया, मामले के रिकॉर्ड मंगवा लिए, मामले के रिकॉर्ड मंगवा लिए तो फिर उसने कार्रवाई स्टार्ट कर दी। अब कार्रवाई स्टार्ट कर दी तो वहां पे वो सारे उपबंध भी लागू होंगे जो 401 के जहां तक हो सकेंगे वहां तक लागू होंगे, जो 401 के 2, 3, 4 और 5 सब सेक्शन के अंदर बताए गए हैं, वो सारे उपबंध जहां तक हो सकेंगे लागू होंगे, जहां तक हो सकेंगे। ठीक है। अब वहां ये इन सेक्शन के सब सेक्शन के अंदर क्या क्या बताया गया, तो 401 जब आएगा हम आपको सिखाई देंगे क्या क्या बताया गया। ठीक है। इससे अगली बात ये कहता है, तीसरी बात, कि अगर सेशन कोर्ट उस मामले में यानी कि जिसके ऐसे रिवीजन कर रहा है जो भी वो अंतिम आदेश देगा, रिवीजन के लिए रिकॉर्ड मंगवाया, फिर कार्रवाई स्टार्ट कर दी सेशन जज। अब सेशन जज रिवीजन के बाद जो भी उसका आदेश देगा, जो भी अंतिम आदेश देगा, जो भी अपना लास्ट डिसीजन देगा उस मामले के लिए, वो लास्ट ही होगा। उसके बाद उसकी रिवीजन पिटीशन कहीं भी नहीं डाली जाएगी। अगर सेशन कोर्ट ने किया तो सोचेगा अब हाई कोर्ट जाऊंगा रिवीजन के लिए, तो हाई कोर्ट में नहीं जा सकता। मैंने आपको पिछले सेक्शन में भी बताई थी कि रिवीजन पिटीशन एक बार ही डाली जाएगी भैया, दोबारा नहीं डाली जाएगी। अगर सेशन जज ने कोई भी ऐसा अंतिम आदेश दे दिया तब उस रिवीजन, अब वो दोबारा रिवीजन पिटीशन हाई कोर्ट में नहीं डाली जाएगी, उसकी एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे। ठीक है, आई थिंक ये सेक्शन आपको क्लियर हो गया होगा। तो क्या पावर है, तो हाई कोर्ट वाली पावर ये यूज कर सकता है। वो 401 जब आएगा तब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, और इतनी कोई खास बात नहीं थी। देखिए क्या कहता है 400 power of additional session जज। भाई एडिशनल सेशन जज के पास में क्या क्या पावर, कब रिवीजन के लिए। देखिए ये हो गए आपके सेशन जज, इनके पास कोई मामला आया रिवीजन के लिए, अब इन्होंने क्या किया, उस मामले को रेफर कर दिया एडिशनल सेशन जज के पास में। समझ में आ गई। अब इसके पास में क्या पावर है, डायरेक्ट इसके पास तो मामला आएगा ही नहीं ना। मामला कहाँ आएगा, मामला तो सेशन कोर्ट में आएगा। फिर सेशन कोर्ट ये देखेगा कि अब इस मामले को कहाँ भेजें, तब या तो अपने एडिशनल के पास में भेज देते हैं या फिर अपने असिस्टेंट के पास में भेज देते हैं। तब ऐसे में जो एडिशनल के पास में जब कोई और मामला रिवीजन का नहीं, कोई भी ऐसा मामला जो हमने पिछले सेक्शन के अंदर सीखा था, अगर ऐसा मामला रिवीजन के लिए आया और सेशन कोर्ट ने कहाँ भेज दिया उसको, उसको भेज दिया अपने असिस्टेंट एडिशनल सेशन जज के पास में भेज दिया। अब इसके पास में क्या पावर होगी, तो इसके पास में वो सभी पावर होंगी जो एक सेशन जज के पास में पावर होती है, क्योंकि उस मामले को देखने के लिए सेशन जज ने ही इनके पास में भेजा है। तो इनके पास में जो पावर है, अब इनके पास में क्या पावर है, 399 वाली, तो इनके पास में भी वो सारी पावर है। ठीक है भैया। 401 high court power of revision. अब हाई कोर्ट के पास में क्या पावर है, ये मेन सेक्शन है, असली मुद्दा यहीं पे है। देखिए भैया क्या कहता है, पांच तरह की बात बताता है कि अगर रिवीजन पिटीशन किसी ने हाई कोर्ट में डाला है या फिर हाई कोर्ट ने ऐसा कोई रिकॉर्ड मंगवाया, खुद ऐसा रिकॉर्ड मंगवाया है, हाई कोर्ट के पास में क्या पावर है, चलो देख लेते हैं। पांच तरह की बात कहता है। पहली बात ये कहता है कि अगर हाई कोर्ट ने किसी मामले के रिकॉर्ड खुद मंगवाए हैं देखने के लिए, रिवीजन के लिए, कि भैया नीचे वाली कोर्ट से, यानी कि किसी मजिस्ट्रेट कोर्ट ने अगर ऐसा कोई फैसला सुनाया है, किसी सेशन कोर्ट ने ऐसा मामला सुनाया है, उसकी वो अपील नहीं हो सकती, उस मामले में अपील नहीं हो सकती, लेकिन रिवीजन हो सकता है। तब हाई कोर्ट ने उस मामले के सारे रिकॉर्ड मंगवा लिए नीचे वाली उस कोर्ट से जिसने ऐसा फैसला सुनाया था कि भैया एक बार वो फैसले हमारे पास भेज दे, वो सारे रिकॉर्ड हमारे पास भेज दे उस मामले में जो दिया है इसे रिवीजन करने के लिए। तब हाई कोर्ट के पास में क्या पावर है, तो हाई कोर्ट के पास में वो सब पावर है जो CrPC section 83 86 के अंदर बताया गया है, यानी कि जो अपीलेट कोर्ट के पास में जो पावर होती है वो हाई कोर्ट के पास में पावर है। थ्री 89, crpc section 390, 391 के तहत यहाँ पे जो बातें बताई गई है वो सारी पावर होती है हाई कोर्ट के पास में, कि अपीलेट कोर्ट के पास में जो पावर होती है वो हाई कोर्ट के पास में भी पावर होती है। ऐसे में एक्यूज को अगर दो, जिसको ऐसे एक्विटल किया था उसको दोबारा गिरफ्तार करवाना तो वो भी करवा सकते हैं, उस मामले की जांच के लिए अगर कोई और एविडेंस मंगवाना तो वो भी ऐसे मंगवा सकते हैं। वो सारी बातें सीखती तो हमने, ठीक है। तो ये सारे पावर क्या होती है, हाई कोर्ट के पास में पावर होती है, और इन्हीं सभी पावर का यूज कौन कर सकता है, सेशन जज भी कर सकता है जब वो खुद ऐसे मामले के रिकॉर्ड मंगवाता है। समझ में आ गई? तो इन पावर का यूज कौन कर सकेगा, सेशन कोर्ट भी कर सकेगा, सिखाया था 399 के अंदर, और 401 का पॉइंट आपका आई थिंक क्लियर होना चाहिए। लेकिन अगर हाई कोर्ट अपना कोई ऐसा अंतिम आदेश देता है और उसमें वो कंफ्यूज हो जाता है, यानी कि तीन जजेस हैं हाई कोर्ट के अंदर, तीनों कंफ्यूज हो गए कि भाई रिवीजन के लिए मामला तो आया, अब अंतिम फैसला क्या दे, इनकी राय, इनका ओपिनियन अलग है, इनका ओपिनियन अलग है, इन तीनों की राय अलग अलग है, तीनों का ओपिनियन अलग अलग है, तब ऐसे में फिर ये crpc section 392 का भी यूज कर सकते हैं। 392 में क्या था, उसी हाई कोर्ट के अंदर जो और ऐसे जजों की पीठ है उसके पास में उस मामले को भेज देंगे कि आप अपना ओपिनियन बताइए, साथ में अपना ओपिनियन लिख के भेज देंगे कि हमारा ओपिनियन तो यही है और आप अपना ओपिनियन बताइए। फिर ये अपना ओपिनियन लिख के इस कोर्ट के पास में भेज देगा, फिर इन्होंने जो ओपिनियन भेजा उसी के अकॉर्डिंग उस फैसले को अंतिम रूप दिया जाता है। ये चीज मैं आपको पहले सिखाई चुका हूं, ठीक है जी। दूसरी बात ये कहता है कि अगर हाई कोर्ट ऐसे रिवीजन के दौरान कोई ऐसा आदेश देता है और उस आदेश के कारण जो अभियुक्त पर्सन है, जो एक्यूज है या फिर कोई और पर्सन है, उसके ऊपर ऐसा इफेक्ट पड़ने वाला है, हाई कोर्ट रिवीजन के बाद में कोई तो ऑर्डर देगा, कोई तो अंतिम आदेश देगा, उस आदेश से या तो एक्यूज को या फिर किसी और पर्सन को कोई ना कोई इफेक्ट जरूर होगा ही होगा। तब ऐसे में जिसको इफेक्ट होगा ना, या तो उसको या फिर उसके प्लीडर को पहले मौका दिया जाएगा, बोलने का मौका दिया जाएगा कि बोलिए कि ऐसा हम क्यों ना करें, ठीक है, या तो उसको या उसके प्लीडर को पहले मौका दिया जाएगा। हाई कोर्ट को तो पता ही भाई हम जो ऑर्डर देंगे अब इसके ऊपर इसका पूरा इफेक्ट पड़ेगा, तो पहले उसको या उसके प्लीडर को मौका दिया जाएगा, बताइए कि हम ऐसा ऑर्डर क्यों ना करें, फिर वो बताएंगे, फिर उसके बाद जो उनका अंतिम ऑर्डर होगा वो ऐसे कर देंगे। और रिवीजन पिटीशन में एक बार लास्ट डिसीजन हो गया, फिर उसके बाद कोई और आई थिंक क्लियर हो गया होगा, है ना, बता ही चुका हूं। तीसरी बात यह कहता है कि इस धारा की कोई बात, यानी कि इस धारा का यह मतलब नहीं निकाला जाएगा कि हाई कोर्ट एक्विटल को कन्विक्शन में बदल सकता है। इस धारा का यह मतलब नहीं निकाला जाएगा कि अगर मान के चलो किसी को एक्विटल कर दिया, ठीक है, फिर उसके खिलाफ ऐसे रिवीजन पिटीशन आई, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उस एक्विटल को कन्विक्शन भी ऐसे बनाया जाएगा, इस धारा का ये मतलब नहीं है, ठीक है, इस धारा का ये मतलब नहीं समझा जाएगा, सिर्फ इतना बता रखा है। फोर्थ पॉइंट ये कह दिया कि अगर किसी मामले में अपील हो सकती है, बताया था ना पिछली क्लास के अंदर भी बताया था सेम यही पॉइंट, कि अगर किसी मामले में अपील हो सकती है तब उसके खिलाफ में रिवीजन पिटीशन नहीं डाला जाता है भाई।
है ना। अगर रिवीजन पिटीशन कब डाला जाता है, रिवीजन पिटीशन तभी डाला जाता है जब उस मामले में अपील नहीं हो सकती हो। और अगर उस मामले में अपील होती है या फिर नहीं होती है, ये बात जब कोई भी कोर्ट अपना ऐसा अंतिम फैसला सुनाती है किसी भी मामले में, वो बताती है उस मामले में जो एक्यूज है उसको बताती है या फिर जो प्रोसिक्यूशन है उनको भी बताती है कि आप इस मामले की अपील अगले 30 दिनों तक कर सकते हैं, अगले 60 दिनों तक कर सकते हैं, या फिर आपका जो मामला है ये मामला अपील वाला नहीं है, आप कहीं भी अपील नहीं कर सकते। अगर कहीं भी अपील नहीं कर सकते तब क्या होता है, तब रिवीजन पिटीशन डलती है। और अगर अपील हो सकता है तब रिवीजन पिटीशन नहीं डलेगी। क्यों नहीं डलेगी? 401 के फोर्थ पॉइंट के अंदर हमको ये बात बता दी। यही चीज एग्जाम में पूछता है कि रिवीजन पिटीशन कहाँ नहीं, कब नहीं डल सकती, ये बात कहाँ है, तो ये बात यहाँ पे है भाई, ठीक है। इससे अगली बात ये बता दी कि अगर कोई व्यक्ति रिवीजन पिटीशन डाल देता है और उसका मामला अपील वाला भी है, और जब रिवीजन पिटीशन हाई कोर्ट के सामने ऐसे आता है और हाई कोर्ट समझ जाता है कि भैया इस इंसान ने ना समझी के कारण, यानी कि इसको पता नहीं है कि इसके मामले की अपील हो सकती है। देखिए मैं दोबारा बताता हूं क्या कहना चाहता है। मान के चलिए हाई कोर्ट है, ठीक है, और हाई कोर्ट के अंदर किसी ने रिवीजन पिटीशन डाल दिया, इसने रिवीजन पिटीशन डाल दिया। अब हाई कोर्ट ने देखा इस एप्लीकेशन को और इस मामले को, तब हाई कोर्ट को पता लग गया कि भैया इस जो इस, इस व्यक्ति ने जो हमारे सामने रिवीजन पिटीशन डाली किसी मामले की, इस मामले में तो अपील भी हो सकती है, लेकिन इस बंदे ने जो हमारे सामने डाली इसकी नासमझी के कारण, यानी कि इसको नहीं पता है, इसको नहीं पता कि मैं इस मामले में अपील भी कर सकता हूं, लेकिन इसने तो डाल दी रिवीजन पिटीशन। अब इनके सामने रिवीजन पिटीशन आ गई, लेकिन ये लोग तो समझदार हैं भाई, इनको पता लग गया। तब ऐसे में ये क्या कर सकते हैं, ये उस रिवीजन पिटीशन को अपील समझ के ही कार्रवाई कर सकते हैं। इतनी भी हाई कोर्ट के पास में पावर है। तो ये थी हाई कोर्ट के पा, पा, पास में पावर रिवीजन के दौरान में कि अगर रिवीजन पिटीशन आती है तब हाई कोर्ट क्या कर सकते हैं, इन पावर का यूज कर सकते हैं, ये कर सकते हैं, उसको एक्विटल से कन्विक्शन से नहीं समझा जाएगा। अगर अपील होने वाली है तब उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। लेकिन अगर वहीं पे पांचवें पॉइंट के अंदर ये बता दिया कि जिसने ऐसी रिवीजन पिटीशन डाली है और हाई कोर्ट समझ जाता है कि इसने अपनी नासमझी के कारण डाली, यानी कि इसको मालूम नहीं है कि इस मामले की अपील भी हो सकती है, तब इसको वापस नहीं भेजेंगे, तब इस रिवीजन पिटीशन को अपील मान के ही फिर इसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी। आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा। तो ये सेक्शन आपको समझ में आए या नहीं आए मेरे को जरूर बताएं। क्लास अच्छी लगी हो तो इसको शेयर कर दें, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। कोई भी डाउट आया बेझिझक कमेंट कर दें। कोई और पर्सनली कुछ ऐसा पूछना किसी टॉपिक के बारे में, कोई और ऐसी स्पेशल वीडियो चाहिए तो इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दें। थैंक यू भाई।